Hey guys, welcome to my channel Somya tarot card reading. और आज की क्या tarot card reading है, आज की क्या करंट एनर्जीज है आपके पार्टनर की, आपके पर्सन की, tarot card से देखूंगी। तो सबसे पहले बोलना चाहूँगी कि डियर गाइस, ये एक जनरल रीडिंग है और टाइमलेस मैं इसको बना रही हूँ, मतलब अकॉर्डिंग टू सिचुएशन ये खुद ब खुद आपके सामने आ जाएगी, ठीक है। जो भी आपके पर्सन की करंट एनर्जीज होगी उस टाइम पर ये आपके सामने होगी, ठीक है। सो, ये जो रीडिंग है सभी लोग देख सकते हैं, मतलब आप गर्ल हैं, बॉय हैं, आप मेल हैं, फीमेल हैं, या फिर आ, किसी भी रिलेशन में देख सकते हैं। आपका कोई भी रिलेशन हो सकता है आपके पार्टनर के साथ, उसमें आप देख सकते हैं, ठीक है। तो आ, मतलब आपका मैरिड रिलेशन हो सकता है, लव रिलेशन हो सकता है, या फिर बहुत सारे रिलेशन हो सकते हैं आप, मतलब बहुत सारे रिलेशन होते हैं इस वर्ल्ड में, इस दुनिया में, तो कोई भी रिलेशन हो सकता है। आप सभी रिलेशन के लिए इस रीडिंग को देख सकते हैं। क्या है एनर्जी आपके पार्टनर की। तो आज बेसिकली tarot card में देखेंगे क्या, आज tarot card में ये देखने वाले हैं कि अगर आपका पार्टनर, अगर आपका पर्सन थर्ड पर्सन में है, ठीक है, अगर वो third party में है या फिर आप दोनों के बीच में कोई third party है, कोई थर्ड पर्सन है जिसकी वजह से आपका रिश्ता डिस्टर्ब हो गया है या फिर जिसकी वजह से आप दोनों अलग हैं, है ना, या मिल नहीं पा रहे हैं, तो क्या वो पर्सन, क्या वो थर्ड पर्सन आपकी लाइफ से दूर जाएगा, आपके रिश्ते से दूर जाएगा? तो आज बेसिकली इसी चीज़ को देखेंगे tarot card में। सो राशियाँ मैं आपको बता दूंगी, आपके पर्सन की जो भी राशि इसके अंदर आएगी वो राशि मैं बता दूंगी। एंड लास्ट में हम कैरियर देखेंगे कि करियर में क्या कुछ होने वाला है, करियर में क्या एनर्जीज़ हैं आपके, आ, जो भी चीज़ें वो देखेंगे। तो स्टार्टिंग में पहले मैं आपके पार्टनर की एनर्जीज़ को चेक करने वाली हूँ, फिर आपकी एनर्जीज़ को चेक करूँगी और उसके बाद दोनों का फ्यूचर देखेंगे कि क्या है। तो ओके, सो कार्ड आ चुका है, आप देख रहे हैं। ओके, देखो यहाँ पर जो फर्स्ट कार्ड है उसकी एनर्जीज तो यहाँ पर ये आ रही है कि ओवर थिंकिंग ज़रूरत से ज़्यादा कर रहे हैं, मतलब सोच रहे हैं किसी तरफ कुछ ऐसी बातें हो सकती हैं आप दोनों के बीच में, हो सकता है किसी बात का झगड़ा हो या किसी बात की आर्ग्यू हो रही हो, या हाल फिलहाल में कुछ ऐसी चीज़ें हुई हैं क्या जो आपके झगड़े की जड़ बन गई, अलग अलग हो रहे हो या फिर अलग हो चुके हो डियर गाइज आप लोग जिससे, या फिर आपके जो पार्टनर हैं उनके दिमाग में क्या हो रहा है कि मैं देख रही हूँ कि वो सारी बातें आपकी अभी तक उनके माइंड में है। कुछ ऐसी बातें हो गई होंगी आप लोगों के बीच में पास्ट में, या कुछ ऐसी चीज़ें जो आर्ग्यू जिसकी वजह से हो गई है ना, या फिर कोई थर्ड पर्सन को लेकर कुछ आ, कोई भी ऐसी बात जिसकी वजह से उन्होंने आपसे रूडली बोल दिया, या फिर आप भी गुस्सा हो गए, या फिर आप दोनों के बीच में कहा सुनी हो गई, कुछ तो ऐसा हुआ था। तो आपके पार्टनर जो है ना उन बातों को लेकर अभी बैठे हुए हैं, उनके माइंड में ना वही सारी बातें मैं देख रही हूँ चल रही हैं। दूसरी चीज़ यहाँ पर आ, ये कार्ड जो है ना काफ़ी तरह की चीज़ें बता रहा है। अब ये जो पार्टनर है आपका, हो सकता है कि क्योंकि पेंटिकल्स की एनर्जीज है और भी है तो मैं राशियाँ बता दूंगी। अब ये जो पार्टनर है वो लगातार आपके बारे में सोच रहा है। मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि उन चीज़ों से बाहर नहीं आया है अभी तक। इसकी जो एनर्जीज आ रही है, लग नहीं रहा है कि जैसे अभी इस जो भी आपका मतलब जो भी आपका डिस्टर्बेंस है, जो ऐसी चीज़ें उनसे बाहर आए तो रह रहकर उसी बातों में है या फिर उन्हीं बातों के बारे में सोच रहे हैं। तो कार्ड को डिफाइन करेंगे और कार्ड्स लेंगे। एंड ये भी हो सकता है कि ये कोई जल्द कोई ऐसा निर्णय आपको सुना दे, या ये हो सकता है इनको देखकर कि किसी चीज़ के बारे में वहीं के वहीं अटके हैं। ऐसा भी लग रहा है इस कार्ड्स को देखकर कि कुछ बहुत ज़्यादा मतलब डीपली थॉट्स होता है ना, बहुत ज़्यादा गहराई से, वही एनर्जीज मेरे को सबसे ज़्यादा इनकी यहाँ पर आ रही है। और मैं tarot card को लूँगी और मैं एनर्जीज को चेक करूँगी और देखेंगे कि थर्ड पर्सन को छोड़कर ये आएंगे कि नहीं, third party को छोड़ेंगे कि नहीं, थर्ड पर्सन जाएगा कि नहीं जाएगा। तो देखो टावर की एनर्जीज है, बहुत कुछ ऐसा लग रहा है, क्योंकि जैसे जैसे कार्ड आते जाएंगे मैं वैसे वैसे एनर्जीज को चेक करती जाऊँगी। तो यहाँ पर जो टावर की एनर्जीज है डियर गाइस, तो यहाँ पर तो मेरे को ऑलमोस्ट ऐसा लग रहा है कि जैसे आपके पार्टनर ने सब कुछ ख़त्म कर दिया है, ऐसा लग रहा है, सिर्फ फील हो रहा है इस कार्ड्स को देखकर। और यहाँ पर भी अगर मैं इस कनेक्ट करूँ, मैं इस कार्ड्स को देखूँ, तो कहीं ना कहीं आ, ये भी मोस्टली इन्हीं चीज़ों के बारे में इस टाइम पर सोच रहे हैं। हो सकता है कि आप लोगों के बीच में ऑलमोस्ट रिलेशन जो है वो डिस्टर्ब हो चुका हो, मतलब लाइक मूव ऑन कर चुके हो आपके पार्टनर, ठीक है। आ, ऐसा मेरे को दिख रहा है कि एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग जैसे बहुत कुछ ऐसा है third party की वजह से आप लोगों के बीच में एक अच्छी खासी रिलेशन, एक अच्छा खासा लव, या आपकी मैरिड लाइफ हो, या फिर आप दोनों मैरिड हो, या फिर आप उनसे मैरिड करने जा रहे हो, या फिर आपका कोई भी ऐसा मैरिड का नहीं है लेकिन लव था आप लोगों में, रिलेशन था आप लोगों में, लेकिन third party के बीच में दखल अंदाजी करने से और उसकी इन्वॉल्वमेंट की वजह से सारी चीज़ें मेरे को यहाँ पर फिनिश दिख रही है। और मोस्टली उसकी जो वजह है वो थर्ड पर्सन तो है ही, लेकिन कहीं ना कहीं आपके पार्टनर ने आ, उसको उसकी वजह से भी चीज़ें डिस्टर्ब की है। तो यहाँ पर साइलेंस कम्युनिकेशन आ रहा है। क्या ऐसा भी लग रहा है जैसे इस कार्ड को देखकर कि यहाँ पर देख रहे हो, यहाँ पर एनर्जी जो आ रही है, मुझे ऐसी वाइब्स मिल रही हैं कि मतलब ऑलमोस्ट चीज़ें आपके पार्टनर ने जो है वो फिनिश की हैं। पार्टनर अगर चाहें आपके तो यहाँ पर थर्ड पर्सन को वो बोल सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं देख रही हूँ कि थर्ड पर्सन को बोलने की बजाय की बजाय वो यहाँ पर ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, ठीक है, ओवर थिंकिंग कर रहे हैं। तो अभी इस कार्ड्स को डिफाइन करना बाकी है, क्योंकि मुझे कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें ऐसी भी लग रही हैं जैसे कि हार जाता है ना इंसान, बहुत ज़्यादा टेंस हो जाता है और बहुत ज़्यादा किसी का बर्डन या बहुत ज़्यादा किसी का कंट्रोल जब रिश्ते को ख़राब कर देता है तब इंसान ऐसे ही सोचता है। और आपका जो रिश्ता है वो मोस्टली ज़्यादातर मेरे को ऐसा लग रहा है कि किसी आ, किसी फैमिली मेम्बर्स ने या फिर किसी ऐसे पर्सन ने ख़राब किया है जिसकी वजह से आज आप लोगों के बीच में बहुत ज़्यादा दूरियां आ गई हैं। और चाहकर भी आपका जो पार्टनर है, मेरे को ऐसा लग रहा है कि चाहकर, क्योंकि वो चाहते हैं, ठीक है, एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग मुझे लग रहा है कि जो चीज़ें ख़त्म हुई हैं, डिस्टर्ब हुई हैं, वो चाहते हैं कि वो ख़त्म, वो चाहते थे कि वो ख़त्म ना हो रिश्ता, वो नहीं चाहते थे कि आपका बीच ख़त्म हो या साइलेंस एनर्जीज़ हो या दोनों के बीच में कुछ ऐसा झगड़ा या आर्ग्यू हो। तो लेकिन मेन चीज़ क्या है कि आप दोनों के बीच में भी मिसअंडरस्टैंडिंग मुझे लग रहा है कि हो गई। यहाँ पर जो थर्ड पर्सन है उसके वजह से बहुत मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, क्योंकि एक तरफ तो कहीं ना कहीं थर्ड पर्सन को लेकर आप लोगों के बीच में ऐसी बातें हो गई जिससे आप लोगों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई, ठीक है। आपके पार्टनर ने ध्यान उसकी तरफ ज़्यादा दिया, ये मैं देख रही हूँ कि पहले आपका रिश्ता था, लेकिन बीच में जब वो third party आई या जो थर्ड पर्सन हो, वो ही हो शी हो, उनके साथ आपके पार्टनर ज़्यादा टाइम गुजारने लगे, उनके साथ ज़्यादा बातें करने लगे, आपके साथ वो चीज़ें कम कर दी गई, है ना। और ये चीज़ों की वजह से आपका रिश्ता ख़राब हुआ, क्योंकि इन्होंने जैसे पहले ये आपको प्रॉपर टाइम देते थे या टाइम ही नहीं देते थे आपको, इतना ज़्यादा आपको इग्नोर किया है मुझे यहाँ पर लग रहा है। और यह जो यहाँ पर एनर्जीज आ रही है कि भाई इतना गहराई से सोच रहे हो, तो अगर ये चीज़ें पहले सोच ली होती आपके पार्टनर ने तो शायद आपका रिश्ता नहीं ख़राब हुआ होता। अभी ये जो पार्टनर है, जो पर्सन मेरे को दिख रहा है अभी यहाँ पर इतना ज़्यादा गहराई से इसलिए भी सोच रहा है क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि इनकी लाइफ पर अभी असर पड़ रहा है, खुद की लाइफ भी बहुत डिस्टर्ब हो रही है, खुद भी ऐसी चीज़ों में फंस गए हैं, परेशान हो रहे हैं जिन चीज़ों से अब ये निकलना चाहते हैं, ठीक है। और जो भी कुछ हुआ आप लोगों के बीच में, ये भी मुझे दिख रहा है कि सडनली हुआ। और कार्ड्स में ले लेती हूँ, ठीक है। कंट्रोल, कंट्रोलिंग पर्सन का जो पर्सन है, मतलब जो थर्ड पर्सन की एनर्जीज आ रही है, वो कोई मेल पर्सनैलिटी भी हो सकती है, क्योंकि एनर्जीज के अकॉर्डिंग फीमेल हो सकती है, लेकिन कोई ऐसा भी पार्टनर, कोई ऐसा पर्सन हो सकता है third party के रूप में जो जिसका रौब हो, जो कंट्रोल करना कर रहा है आपके पार्टनर को, आपके पर्सन को कंट्रोल कर रहा है। और आपका पार्टनर बहुत कुछ उसके कहे में चला है, बहुत कुछ। लेकिन अब जाकर आपका पार्टनर भी देखो यहाँ पर जो एनर्जीज, क्योंकि देखो कार्ड लेती जा रही हूँ ना मैं, तो एनर्जीज ओपन होती जा रही है। तो समय के अकॉर्डिंग अब उसको भी समझ आ रहा है कि मतलब इतना ज़्यादा जो भी ये थर्ड पर्सन है ये उसके लिए ठीक नहीं है, ये मेरे को यहाँ पर दिख रहा है। ठीक है, तो और कार्ड्स ले लेते हैं। सोच में बहुत डूबे हुए हैं, लड़ाइयाँ हो रही हैं। यहाँ पर मैं ये भी देख रही हूँ कि थर्ड पर्सन से बन नहीं रही है, थर्ड पर्सन की एनर्जीज डेविल वाली मेरे को दिख रही है। अच्छा, थर्ड पर्सन की वजह से आपसे लड़ाई की है क्या आपके पार्टनर ने, <clears throat> जो मेरे को यहाँ पर दिख रही है एनर्जीज, क्योंकि यहाँ पर जो कार्ड है वो वेंट्स का कार्ड भी है। या तो ये पार्टनर आपसे लड़े हैं third party के पीछे, क्योंकि ऐसी एनर्जीज हो सकती है, ठीक है, कि आपका जो पार्टनर है उसने थर्ड पर्सन के पीछे आपसे लड़ाई कर ली है, ब्लॉक कर दिया, बात करना बंद कर दी, मुंह फेर लिया। जबकि कहाँ ये कहते थे कि आपके साथ ही रहेंगे, कहाँ ये कहते थे कि आपके साथ रिलेशन को रखेंगे, फ्यूचर देखेंगे आपके साथ, ये वो सारी चीज़ें। अब वो ऐसी चीज़ें हो गई जब से third party या फैमिली या जो भी है उसको पूरा इंपॉर्टेंस देने लगे, <clears throat> वो बातें ही भूल गए जो वो करते थे। यहाँ पर देख रहे हो आप कैसे डेविल की एनर्जीज आ रही है, जैसे कि मतलब डेविल है प्रॉपर तरीके से, जो कि कंफ्यूज कर रहा है। आप दोनों के बीच में बहुत कंफ्यूजन वाली स्थिति हो गई है। मैं यहाँ पर देख रही हूँ एक बिल्कुल कंफ्यूज रिश्ता हो गया, रिलेशन, लव रिलेशन हटके कंफ्यूज रिलेशन हो गया, क्योंकि क्लियरिटी नहीं हो रही ना एक दूसरे के लिए। यहाँ पर मैं देख रही हूँ पहले तो उन्होंने पचासों वादे किए और बोला कि हम, या हो सकता है कि मैरिज के लिए अगर देख रहे हो तो मैरिज करेंगे या फिर जीवन भर साथ रहेंगे, फ्यूचर देखेंगे, लेकिन सडनली जो है वो थर्ड पर्सन के लिए आपसे लड़ाई कर ली, आपसे झगड़ा कर लिया। हो सकता है कि आपको अग्रेसिव होकर कुछ ऐसी बातें सुना दी जो कि यहाँ पर आज सोचने की वजह बन गई है, ये भी दिख रहा है। और ये भी हो सकता है कि आप आ, क्योंकि यहाँ पर जो एनर्जीज आ रही है अभी आपकी एनर्जीज को भी चेक करेंगे, देखेंगे कि आ, आ, क्या आपकी तरफ से भी कुछ मिस्टेक्स हुई हैं या फिर कुछ आपसे भी हुआ, देखेंगे उस चीज़ को। लेकिन अभी जो पार्टनर की कार्ड्स है तो उसमें तो मुझे यहाँ दिखाई दे रहा है कि पार्टनर ने जैसे आपको थर्ड पर्सन के लिए पचासों बातें सुना दी और रिश्ता रखने से मना कर दिया, या फिर बात बात पर गुस्सा होना, हावी हो जाना, अग्रेसिव हो जाना, ज़्यादा कुछ बोलो तो ब्लॉक कर देना, बात नहीं करना, साइलेंस हो जाना, जिससे आ, आ, आपको भी लग रहा है कि मतलब क्यों मैंने इस रिलेशन में आगे मैं गया या मैं गई, जो भी हो आपका पार्टनर है ना। तो यहाँ पर मेरे को एनर्जीज में कहीं ना कहीं दिख रहा है कि आज ये, क्योंकि देखो ये जो एनर्जीज आ रही है पास्ट की एनर्जीज आ रही हैं, और ये भी हो सकता है कि आ, अभी भी कुछ ऐसा हुआ हो कि थर्ड पर्सन के लिए उन्होंने आपको कुछ बहुत ज़्यादा रूडली बोल दिया हो, कुछ ऐसा बोल दिया हो जो कि अब यहाँ पर रियलाइज़ भी हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर जो एनर्जीज आ रही है उसमें कहीं ना कहीं रियलाइज़ हो रहा है, क्योंकि मैं कह रही थी ना आपसे कि मैं डिफाइन करूँगी इस कार्ड्स को, तो सब कुछ ख़त्म वाली एनर्जीज भी आ रही है कि भाई इन्होंने इन, जो ऐसी एनर्जीज आई कि भाई डेविल आ गया या फिर फाइव ऑफ बैंड्स, झगड़ा किया थर्ड पर्सन को लेकर, third party की वजह से आपका ही दिल तोड़ दिया, है ना, और third party का पूरा पूरा साथ देना, या फिर मैं थर्ड पर्सन की ही बात सुनूंगा, उसी की जो भी होगा मैं अपने हिसाब से करूंगा, या फिर फैमिली है तो मैं फैमिली को ही पूरा प्रायोरिटी दूंगा, रिस्पॉन्स दूंगा मैं फैमिली को, क्योंकि फैमिली फर्स्ट है मेरी। तो ये सारी चीज़ें थी आपके, ठीक है। मुंह अचानक से मोड़ लिया उन्होंने, अब तो ऐसे बिहेव कर रहे हैं आपके पार्टनर आपके साथ, जहाँ तक मुझे लग रहा है जैसे कि मतलब वो आपको जानते ही नहीं है, ऐसा मेरे को दिख रहा है, ठीक है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में करके बताइएगा क्या ऐसी स्थिति है आपकी, मैं जानना चाहती हूँ, क्योंकि मेरे को जो tarot card में एनर्जीज आज दिख रही है ना, आज तो मेरे को ऐसे दिख रहा है कि मतलब ये जो पार्टनर है इन्होंने आपके साथ मोहब्बत तो की, लव तो किया, रिलेशन तो किया, लेकिन जहाँ कमिटमेंट की बात आई वहाँ पर ये तुरंत इनकी थर्ड पर्सन आ गया, वहाँ पर तुरंत फैमिली आ गई, ये सारी चीज़ें हो गई, है ना। गुस्सा भी बहुत जल्दी इनको इनमें आ, आ रहा है, मैं देख रही हूँ चेंज हो गया ये तो पर्सन बिल्कुल। मतलब एक इंसान होता है ना कि आ, जिसको देख के लगता है कि हाँ भाई वो जैसा है वैसा रहा, है ना, क्योंकि इनके साथ आपका जो रिलेशन है वो आज का नहीं दिख रहा मेरे को, काफ़ी टाइम हो गया आपके रिश्ते को, हो सकता है काफ़ी साल हो गए हों, हो सकता है काफ़ी मंथ हो गए हों, एक दिन का रिलेशन तो नहीं दिख रहा। ये भी हो सकता है एनर्जीज के अकॉर्डिंग, क्योंकि यहाँ पर मैं देख रही हूँ कि बहुत टाइम हो गया रिलेशन में और आज जो हालात हैं इनको देख के लग नहीं रहा है कि इतना लंबा समय आपने एक साथ गुजारा, इतना लविंग रिलेशन रहा। आज तो थर्ड पर्सन बीच में आ गया तो ये third party third party करने लगे, मैं जो देख रही हूँ, है ना। तो यहाँ पर थर्ड पर्सन की एनर्जीज मेरे को आज ज़्यादा आ रही है। अच्छा, अभी क्या हो रहा है कि आपसे दूर तो चले गए हैं यहाँ पर, मैं देख रही हूँ, क्योंकि आ, जो एनर्जी है उसके हिसाब से कम्युनिकेशन तो आपका ऑफ आ रहा है, कांटेक्ट जो है आपका बंद है, नो कांटेक्ट में हो गए आप। लेकिन कहीं ना कहीं ये जो पार्टनर हैं अब सोच रहे हैं, इसलिए और सोच रहे हैं क्योंकि इनको लग रहा है कि इन्होंने लॉस कर दिया अपना रिलेशन आपके साथ, अपनी, क्योंकि हो सकता है कि इनकी बहुत ज़िम्मेदारी हो आप, है ना, या इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, क्योंकि देखो अगर इन्होंने आपसे कुछ प्रॉमिसेस किए थे, कुछ कमिटमेंट किए थे, तब तो ज़िम्मेदारी है ही आप। लेकिन जिस हिसाब से इन्होंने आपसे डील किया, रिलेशन रखा, उसमें एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती थी इनकी आपके लिए ज़िम्मेदारी और आपकी इनके लिए, तो आपने तो निभाई, लेकिन इन्होंने कहीं ना कहीं बीच में वो ज़िम्मेदारी, वो रिस्पॉन्सिबिलिटी छोड़कर थर्ड पर्सन थर्ड पर्सन करते करते ये आगे चले गए, उन्होंने बात करना कर दी बंद, है ना। तो ये सारी चीज़ें मैं देख रही हूँ। मैं यहाँ पर ये भी देख रही हूँ काफ़ी हद तक आपके साथ कुछ आर्ग्यू झगड़ा भी हुआ है इनका, third party को लेकर इग्नोर करने, इग्नोर किया है या फिर बात करना बंद कर दी, ब्लॉक कर दिया, है ना। जब कमिटमेंट का टाइम आया तो एकदम से सारी चीज़ें ऐसी होने लगी कि लगा कि जैसे कि मतलब ये वो है ही नहीं जिन्होंने कमिटमेंट दिया था। ऐसा मेरे को यहाँ पर एनर्जीज दिख रही है। अभी सिचुएशन यहाँ पर देखेंगे तो देखो अभी की जो एनर्जीज आ रही है, अभी प्रेजेंट की, ये सारी चीज़ें मैंने आपको इसलिए बताई क्योंकि मेरे पास tarot card आ रहे थे, जो भी चीज़ें मैंने आपको बताई। और यहाँ पर अब जो एनर्जीज आ रही हैं वो थोड़ी चेंजिंग एनर्जीज आ रही है, वो प्रेजेंट की एनर्जीज आ रही है कि भाई अभी क्या हो रहा है, इस समय सिचुएशन क्या है, ठीक है। तो देखो जो एनर्जीज मेरी डेविल तक जो एनर्जीज थी वो सारी मैंने आपको बता दी। मैं थोड़ा सा कैमरा ऐसे कर दूँ ताकि आपको जरा ना अच्छे से दिख जाए, ठीक है। सो ये वाले कार्ड तक हम थे और ये वाले कार्ड तक मैंने पूरा कर दिया था आपको, दिस एंड दिस, ठीक है। अभी ये जो कार्ड आए हैं, जो ये न्यू कार्ड्स मैंने लिए हैं, आप देख रहे होगे, फोकस करिए इन कार्ड्स पर एंड पॉजिटिव हो जाइए थोड़ा सा। देखिए ये जो एनर्जीज है, यहाँ पे जो फर्स्ट एनर्जीज है, यहाँ पर वेंट्स का कार्ड है, नाइट ऑफ वेंट्स। मतलब एक जो पर्सन, एक ऐसा पर्सन जिसने सब कुछ तबाह कर दिया था, जिसने सब कुछ ख़त्म कर दिया था, वो तेज़ी से बढ़ रहा है, किस ओर बढ़ रहा है? सब कुछ ठीक करने के लिए। आप समझ रहे हो ना। यहाँ पर अब जो एनर्जीज आ रही है वो यहाँ पर ये आ रही है कि आपका जो पार्टनर है, जो आपका पर्सन है, सारी चीज़ें ऑलमोस्ट ज़्यादातर, क्योंकि जनरल है, पर्सनल रीडिंग में तो बिल्कुल ए टू जेड एक एक चीज़ पता होती है, नाम पता होता है, आपकी एनर्जीज आपके हिसाब से आपके नाम से कार्ड निकाले जाते हैं, तो उसमें ज़्यादा क्लियरिटी आती है। हाँ, लेकिन अकॉर्डिंग टू आप सभी लोग देख रहे हैं तो आपकी एनर्जीज के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर कार्ड के अकॉर्डिंग बताऊंगी कि जो पर्सन है वो तेज़ी से अब आपकी तरफ बढ़ रहा है, उसको यहाँ पर रियलाइज़ हो चुका है, उसको समझ आ चुका है। यहाँ पर बॉटम और कार्ड में देख लूँ जरा, बॉटम टू कार्ड देख रहे हो आप, बॉटम कार्ड कैसा हो रहा है, थ्री ऑफ सोर्ड्स का हो रहा है बॉटम कार्ड। और यहाँ पर आप खुद देख लीजिए, अगेन आपको थ्री फोर ऑफ सोर्ड्स दिखेगा। तो ये जो एनर्जीज आ रही हैं, ये एनर्जीज आपके पार्टनर की ही एनर्जीज आ रही हैं। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, कुछ बातें ऐसी होती हैं जो हमें कभी-कभी खुद रियलाइज़ हो जाती हैं, या तो हम समय से रियलाइज़ हो जाती हैं या फिर समय हमें वो चीज़ें सिखा देता है। दो बातें होती हैं, है ना। कुछ लोग होते हैं जो समय से पहले समझदार होते हैं, उन्हें समझ आ जाती है कि भाई हम ये करेंगे तो ये होगा, और कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें समय बता देता है कि हाँ भाई आपने जो किया है अब इसका रिजल्ट। तो अभी आपके पर्सन की एनर्जीज़ को देखकर लग रहा है कि अभी भाई उनका भी दिल टूट रहा है, कहीं ना कहीं वो परेशान हो रहे हैं, उनकी लाइफ में बहुत प्रॉब्लम्स हैं। अब आप जब पूरी तरीके से उनकी लाइफ में नहीं हो, साइलेंस है, तब उनको ये समझ आ रही है आपकी वैल्यू।
अच्छा, यहाँ पर थर्ड पर्सन ऐसा हो सकता है उनकी लाइफ में जो उनकी उनके लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। उस थर्ड पर्सन के साथ उन्हें अपनी लाइफ में खुशियाँ सिक्योर नहीं दिखाई दे रही है। हो सकता है कि वो जो third party हो वो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स या कुछ ऐसा बर्डन इनके ऊपर डाल रही हो जिस बर्डन से इनको बहुत ज़्यादा मेंटली स्ट्रेस हो रहा है। क्योंकि एनर्जीज के अकॉर्डिंग जो भी आपके साथ आर्ग्यू हुई, जो आपको ब्लॉक किया, वो मेनली थर्ड पर्सन की एनर्जीज थी। झगड़ालू किस्म का वो पर, आ, इंसान है, जो पर्सन है, जो भी थर्ड पर्सन है, और सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में सोचता है। और ये चीज़ आपके पर्सन को उस टाइम पर रियलाइज़ हो जाती तो आज आपका रिलेशन डिस्टर्ब नहीं होता, आज आप एक साथ होते। लेकिन चलो वही है ना कि कर नहीं सकते ना कुछ, जो है वो ईश्वर के हाथ में है, है ना। तो यहाँ पर अब पर्सन को रियलाइज़ हो रहा है, तो अब ये थ्री ऑफ सोर्ड्स के एनर्जीज में आ रहा है। अब उनको बहुत ज़्यादा इस चीज़ के बारे में समझ आ रहा है कि हाँ, मैंने एक अच्छी खासी चीज़ों चीज़ को, एक अच्छे खासे रिलेशन को, लव पार्टनर को, मैरिड को, जो भी है आपका, उसको डिस्टर्ब कर लिया। अब यहाँ पर आप देख रहे हो, अब रातों की नींद, अब रातों की नींद गायब है आपके पार्टनर की। अब रात भर जाग रहे हैं, अब रह रहकर आपका फेस याद आ रहा है, अब रह रहकर आपका लव याद आ रहा है। अब मैं यहाँ देख रही हूँ, अब सब कुछ वो चीज़ें याद आ रही हैं भाई इनको, जो चीज़ें इन्होंने लॉस कर दी। किसने लॉस की? खुद नहीं कर ली, ज़्यादातर मैं खुद नहीं की। क्योंकि जब आपके साथ इन्होंने कमिटमेंट थे या आपके साथ जब इनका लव था, मोहब्बत थी, रिलेशन था, जो भी था, एक्सवाई, कम से कम इनको वो चीज़ों में आगे बढ़ना चाहिए था। वो चीज़ें जब आप स्टॉप कर दोगे, मतलब आप चल रहे हो जिस वे पर, मंजिल पर ना पहुंचकर आप बीच में भटक जाओगे तो फिर मंजिल तो नहीं मिलेगी ना, और जब मंजिल नहीं मिलेगी तो राह ही फिर तो अधूरी रह जाएगी ना। मंजिल जब नहीं मिलेगी तो रास्ता तो अधूरा रह जाएगा ना। तो यही हुआ है इनके साथ। तो अब यहाँ पर ये मेंटली स्ट्रेस ले रहे हैं। अब इनको रातों में नींद नहीं आ रही है, अब इनको बार बार आपका फेस याद आ रहा है, बार बार आपकी बातें याद आ रही हैं। उसने ठीक बोला था, वो सही उसने बोला था, उसकी मेरी, उसने जो आर्ग्यू की थी वो सही की थी, मुझे थर्ड पर्सन को या फैमिली को मना लेना चाहिए था, ये बात वो बात, ऐसी बात वैसी बात। अब उनको ये रियलाइज़ हो रहा है, अब उनको समझ आ रहा है, अब उनको अंडरस्टैंड कर रहे हैं। झूठ बोले उसका दुख भी है, यहाँ पर सैड हो रहे हैं। यहाँ पर भी आप देख रहे होगे कि एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग एक पर्सन जो है वो सैड एनर्जीज़ में है। यहाँ पर कुछ लाइक थर्ड पर्सन है, जो भी आप समझ लें, बहुत ज़्यादा मतलब उदासी का आ, कार्ड है कि उदास हो रहा है पर इंसान। और कुछ लोग हैं जो बहुत ज़्यादा उसकी लाइफ में प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहे हैं, टेंशन क्रिएट कर रहे हैं, स्ट्रेस दे रहे हैं, है ना, बर्डन डाल रहे हैं, कंट्रोल कर रहे हैं, जिसकी वजह से भी आपके पर्सन जो है वो अग्रेसिव हो रहे हैं। मैं देख रही हूँ कभी कभी अग्रेसिव होते हैं, कभी सैड हो जाते हैं, मूड स्विंग हो रहा है उनका। तो ये एनर्जीज मेरे को यहाँ पर दिख रही है। तो अभी जो मैंने जस्ट आपको बोला कि आपका पर्सन उस चीज़ से निकल रहा है, बहुत तेज़ी से निकल रहा है।
जो कार्ड है वो इंडिकेट कर रहा है कि जो लव पार्टनर है आपका, ये जो मैरिड पार्टनर है, जो भी है पार्टनर आपका, वो बहुत तेज़ी से उस थर्ड पर्सन की लाइफ से निकल रहा है। अब उसको ये लग रहा है कि यहाँ पर आप देख रहे हो, इस जगह पर फोकस करें। अब आप वो ये सोच रहा है कि भाई उसकी सोच गहरी हो रही है, रात में जाग रहा है वो। अब उसको ऐसा लग रहा है कि मतलब अब मैंने जल्दी से जल्दी स्टेप नहीं लिया तो और प्रॉब्लम्स हो जाएंगी। अब वो स्टेप लेना चाह रहा है, सडनली स्टेप ले रहा है। थर्ड पर्सन को पूरी तरीके से वो छोड़कर फ्यूचर में आपके साथ आना चाहता है। अभी मैं आपके कार्ड्स देख लेती हूँ, अभी मैं आपके कार्ड्स देख लेती हूँ कि आपकी क्या एनर्जी है, आपकी क्या एनर्जीज है। देखिए, आपके पर्सन ने जितना ज़्यादा आपको टेंशन दी उतना ज़्यादा उनको भी हो रही है। I think मेरे को तो, मैं तो यहाँ पर जो देख रही हूँ, एंड कहीं ना कहीं आप दोनों अलग हुए जिसकी वजह से भी उनको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो रहा है। यहाँ पर मैं आपकी एनर्जीज़ को देख रही हूँ कि आप बहुत ज़्यादा मतलब हैंगमैन वाली सिचुएशन में हैं, समझ नहीं आ रहा क्या करूँ इस रिश्ते में, इस रिश्ते का मैं क्या करूँ, ऐसा सोच रहे हैं आप, क्योंकि कहीं ना कहीं पार्टनर तो आपको समझ नहीं रहा है, है ना, और ब्लॉक कर दिया है, और कि सब जगह से हो सकता है ब्लॉक कर दिया हो, एक जगह भी ना छोड़ी हो जहाँ से ब्लॉक नहीं किया हो, मतलब बातचीत का रास्ता ही आप बंद कर दोगे तो कैसे बात होगी, है ना। अभी आपका पार्टनर इतना ज़्यादा परेशान हो रहा है, मुझे लग रहा है कि ज़्यादा। सो यहाँ पर मैं क्या देख रही हूँ, मैं आपकी एनर्जीज़ को चेक करने के लिए मैंने कार्ड्स लिए हैं। तो देखो आपकी एनर्जीज़ को मैं देखकर यहाँ पर देख रही हूँ, आपने तो पूरी तरीके से आप लॉयल थे जो मैं देख रही हूँ, एंड कहीं ना कहीं कोशिश आप करते हो, लेकिन twenty four mind twenty four hours है ना, आपके माइंड में आपका पार्टनर रहता है, और सिर्फ और सिर्फ एक प्रेयर मेरे को यहाँ पर दिख रही है ना एनर्जीज, यहाँ पर आप मैनिफेस्ट कर रहे हो क्या? बहुत से लोग मैनिफेस्ट भी कर रहे हैं अपने पर्सन को लेकर, एंड मैनिफेस्ट भाई ढंग से करिए, क्योंकि मैनिफेस्टेशन जो है, मैनिफेस्ट जो करना होता है ना एक तरीका, व्हाट्सएप पर पूछ सकते हैं आप, थोड़ा अलग तरीका होता है, जब क्योंकि विशेष जब तक पूरी ना हो जाए तब तक वो चीज़ें ठीक से करिएगा, है ना। दूसरी चीज़ मैं यहाँ पर बोलूँगी कि आ, कहीं ना कहीं राह देख रहे हैं आप कि क्योंकि एफर्ट्स बहुत किए हैं आपने और और उम्मीद भी है, और यहाँ पर मैं देख रही हूँ कि आप आ, सोच रहे हैं कि भाई ये आ जाए, लौट के आ जाए वापस, क्योंकि आ, कहीं ना कहीं आपने इनके साथ फ्यूचर देखा है, ठीक है, और आप इनके साथ ज़िंदगी में रहना चाहते हो। मतलब एक होता है ना कि हाँ भाई अगर मेरे लाइफ में कोई है तो वो वही इंसान है। अब आपके सामने ऐसी सिचुएशन हो रही है इस टाइम कि आपका जो पार्टनर जिसने इतने टाइम आपके साथ रहा, जिसने इतने टाइम आपके साथ हंसी खुशी लाइफ पे लाइफ, आपने उसका सुख दुख फाइनेंस हर चीज़ में उसकी मदद की, उसको हैप्पी रखने की कोशिश की, ठीक है, वो इंसान आपके इस लाइफ से सडनली चला गया। तो अब इस टाइम पर आपकी जो सिचुएशन है स्ट्रेसफुल स्ट्रेस हो रही है। मुझे तो कहीं ना कहीं ऐसा भी लगता है कुछ लोग बहुत ज़्यादा रोते भी होंगे, बहुत ज़्यादा रोए होंगे आप और बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में। लेकिन मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि अगर मैं देखूँ कि फ्यूचर आपका इनके साथ है कि नहीं है, तो डेफिनेटली एनर्जीज़ मुझे यहाँ पर फ्यूचर वाली लग रही है। तो अब मैं आप दोनों के फ्यूचर के लिए एक कार्ड निकालने वाली हूँ, एक या दो। लेकिन उससे पहले मैं आपके पार्टनर की राशि बता दूँ, क्योंकि अगर मैं अब भूली तो फिर मैं भूल जाऊँगी, क्योंकि मैं इतना ज़्यादा आपकी स्टोरी में, आपकी रीडिंग में खो जाती हूँ ना कि मुझे मुझे ऐसा लगने लगता है कि मतलब क्या बताऊँ, मतलब मुझे पूरा एक ना जैसे पिक्चर्स मेरे सामने चलती है ना, वो चीज़ें मुझे दिखने लगती हैं। आप ये बिलीव करो, पूरा सीन मेरे सामने क्रिएट हो जाता है। यहाँ पर ऐसे कार्ड्स मैंने बिछा रखे हैं। तो अभी मैं आपको बता देती हूँ, वृषभ राशि, कन्या राशि है ना, वाटर साइन मेरे को यहाँ पर पूरा दिख रहा है, एयर साइन मेरे को यहाँ पर दिखाई दे रहा है। राशियाँ मैं आपको बता रही हूँ, सुन लीजिएगा प्लीज़। मेष राशि यहाँ हो सकती है, मीन राशि हो सकती है, कुंभ राशि, तुला राशि, ठीक है, ये राशियाँ मेरे को यहाँ पर नज़र आ रही है। कन्या मैंने बता दी, कैप्रिकॉन मैंने बता दी। तो आपके पर्सन की जो एनर्जीज है वो काफ़ी ज़्यादा मतलब ऐसी दिख रही है मेरे को कि जो भी आज आपके हालात हुए ना, मोस्टली एनर्जीज में थर्ड पर्सन हुआ और थर्ड पर्सन को उन्होंने जो इम्पोर्टेंस दी आपको भुला के, आपको आपने इतना लव किया, इतनी ज़्यादा आपने इनकी केयर की है, क्योंकि कार्ड यहाँ पर ये बता रहे हैं कि आपने इनकी बहुत केयर की, आपने इनको हर प्रॉब्लम से इनको निकाला। शायद ये बहुत प्रॉब्लम्स में भी थे, मैं भी देख रही हूँ कि काफ़ी प्रॉब्लम्स थी इनकी पास्ट में, लेकिन उस प्रॉब्लम से भी इनको आपने निकाला, आपने हर दुख में सुख में इनका साथ दिया। लेकिन फिर भी जो है ये पर्सन जो है वो आप थर्ड पर्सन का हो गया और कहीं ना कहीं अब जाके उसको एहसास हो रहा है तो वो अब लौट रहा है। तो अभी देख लेते हैं कि क्योंकि थर्ड पर्सन की एनर्जीज तो मैंने आपको बता दी, पार्टनर की बता दी, आपकी भी बता दी। अब ये देख लेते हैं कि भाई फ्यूचर में आपका साथ कितना लिखा है, क्या फ्यूचर में आप दोनों का साथ है, क्या आप दोनों फ्यूचर में हैं एक दूसरे के साथ, tarot card में देख लेंगे, ठीक है। सो इंस्टाग्राम पर प्लीज़ मुझे फॉलो कर लीजिएगा, मैं लाइव आने वाली हूँ बहुत जल्दी इंस्टाग्राम पर, पर वहाँ पर जब आप लोग फॉलो कर लेंगे तभी आऊँगी, क्योंकि मैं लाइव सेशन करूँ और फिर मैं चाह रही हूँ ना कि मतलब सब लोग हों तभी मैं लाइव में लाइव आऊँ, है ना, तो इसीलिए। तो चलिए देख लेते हैं। ओके, ठीक है। देखिए फ्यूचर की जो एनर्जीज मैंने देखी है इस टाइम पर, अगर आपका पार्टनर आपकी लाइफ में आ जाता है, मैं यहाँ पर जो देख रही हूँ आप दोनों के बीच में डिस्टेंस मुझे दिखाई दे रहा है, लंबा सा डिस्टेंस, समझ रहे हो आप। ऐसी चीज़ें हो गई हैं जो नहीं चाह रहे थे वो भी हो गई, लेकिन आपकी रीयूनियन की पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा है। आप दोनों के बीच में लव है, आपके पर्सन को यहाँ पर रियलाइज़ हो चुकी हैं वो बातें। अब थर्ड पर्सन को छोड़कर भी मैंने आपको बताया कि बहुत तेज़ी से आपकी तरफ आ रहे हैं आपके पार्टनर। अब जहाँ तक रही बात कि फ्यूचर में फ्यूचर में साथ होंगे कि नहीं, देखिए अगर आपका पार्टनर आता है, यहाँ पर मैं जो एनर्जीज को देख रही हूँ उसके हिसाब से, क्योंकि रियूनियन तो होना है आपका, रियूनियन तो आपका होगा और पार्टनर आपका आएगा। और इस टाइम पर <clears throat> मैं बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन लिख रही हूँ यूट्यूब पर, क्योंकि काफ़ी लोग मुझे बता रहे हैं कि मैम पार्टनर आ गए, पार्टनर आ गए। और पर्सनली भी मेरे को बहुत ज़्यादा लोग लिख रहे हैं कि मैम thank you, partners आ गए हैं, कम बैक हो गए, तो मतलब बहुत खुशी की बात है। तो यहाँ पर मेरे को चांसेस दिख रहे हैं कि फ्यूचर में एनर्जीज है। और यहाँ पर मैं देख रही हूँ कि अगर आपका इस टाइम पर पर्सन आ गया तो फ्यूचर आप लोगों का ही होगा। फ्यूचर में एनर्जीज यहाँ पर दिख रही है कि आप दोनों साथ हैं, गोल्डन टाइम है आपका ये। अगर फ्यूचर में अगर पार्टनर की यूनियन हो जाता है इस टाइम पर, तो कहीं ना कहीं जो थर्ड पर्सन आप लोगों के बीच में है वो थर्ड पर्सन प्रॉपरली तरीके से आपकी लाइफ से चला जाएगा और आप लोग एक साथ, मैरिज हो, रिलेशन हो, कोई भी हो, आप साथ हो जाएंगे। और अगर ऐसी सिचुएशन है कि पार्टनर पूरी तरीके से आपकी लाइफ से जा चुका है तो भी चांसेस हैं यहाँ पर, क्योंकि ये जो कार्ड्स हैं ना, ये कार्ड जैसे कि बता रहे हैं इस चीज़ को कि अब जाके महसूस हो रहा है। तो भाई जैसे कि मैंने अभी बोला था कि किसी किसी को टाइम पर महसूस हो जाता है, किसी किसी को टाइम निकलने के बाद, लेकिन महसूस सभी को हो जाता है। तो चलो अब इनको फील हुआ, अब इनको फील हो रहा है। हो सकता है कि ये काफ़ी ज़्यादा आपका रिलेशन से चले गए हो, तोड़ के चले गए हो, लेकिन फिर भी चांसेस हैं आपके, क्योंकि कहीं ना कहीं जिसका यूनिवर्स जिसको ब्लेस करते हैं, या फिर अगर यूनिवर्स ने लिखा है, अगर ईश्वर ने आपका साथ लिख दिया है तो फिर आपका साथ होगा। तो I hope so connect की होगी मेरी ये tarot card reading. और फ्यूचर में जो एनर्जीज़ है वो आपकी साथ की एनर्जीज़ है और अच्छे एनर्जीज़ है। और अगर इस टाइम पर पार्टनर आ जाते हैं, पर्सन आ जाते हैं, तो ऑब्वियसली फ्यूचर आपका साथ होगा। तो अभी करियर देख लेते हैं, ठीक है। करियर अगर आपको देखना है कि भाई करियर में क्या एनर्जीज़ है, तो करियर में देख लेते हैं कि करियर में क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं आपकी, आप दोनों की, आप दोनों की नहीं, आपकी करियर में क्या एनर्जीज़ है। चलिए ओके, करियर में कहीं बाहर की तरफ आप जाना चाहते हैं क्या? कहीं बाहर अपनी किस्मत आजमाना चाहते हैं, अपना करियर आजमाना चाहते हैं, किसी भी आउट ऑफ कंट्रीज़ में या आउट ऑफ स्टेट में, या फिर जिस जगह आप रह रहे हैं उस जगह से किसी बाहर की जगह पर करियर में कुछ पाना चाहते हैं, करना चाहते हैं, ग्रोथ होगी आपकी, बहुत अच्छी ग्रोथ लिखी है। ट्राई ज़रूर करिएगा, आपको ज़रूर सफलता मिलेगी। यहाँ पर फाइनेंस की प्रॉब्लम मुझे दिख रही है, कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा मुझे वाइब्स आ रही है कार्ड्स में कि फाइनेंस का बहुत प्रॉब्लम है, मतलब करियर से रिलेटेड प्रॉब्लम्स तो है ही, एंड फाइनेंस का ज़बरदस्त प्रॉब्लम्स हो गया है, जिसकी वजह से आपका करियर, आपका लाइफ में प्रॉब्लम्स आ रही हैं, ठीक है। सो अगर ऐसी प्रॉब्लम्स है करियर में या फाइनेंस में कोई भी ऐसी चीज़, तो मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि जिस भी टाइम में आप बैठे हैं उसके वन वीक से आपकी जो फाइनेंशियल ग्रोथ है उसमें थोड़ा धीरे धीरे करके सुधार आने लगेगा। एनर्जीज यहाँ पर एक्चुअली क्या हो रहा है कि करियर की हो या फाइनेंस की हो, अकॉर्डिंग टू कार्ड रुक रही है, स्ट्रक हो रही है, है ना। बट ये स्ट्रक एनर्जीज अपने आप ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगी। आप पॉजिटिव रहिएगा, आप अच्छा सोचिए, अच्छा है होगा, ठीक है। तो पॉजिटिव रहे। यहाँ पर फाइनेंस से रिलेटेड अगर प्रॉब्लम्स हैं, करियर में प्रॉब्लम्स हैं, तो आप जिस भी वीक में बैठे हैं, जिस भी वीक में आपको ये रीडिंग मिले, कभी भी मिले, उसके नेक्स्ट वीक से प्रॉब्लम सॉल्व होना शुरू हो जाएंगी करियर में और जॉब में या फाइनेंस में। मैं यहाँ पर अच्छी संभावना देख रही हूँ। मेहनत करते रहिए, एफर्ट्स आप कर रहे हो, ठीक है। So dear guys, I hope so connect की होगी and take care, bye bye.